SoSweetKitchen में जहां पारंपरिक व्यंजन पारंपरिक पद्धति से बनते हैं, वहां बनेगी आज राजस्थानी शाही बेसन के गट्टे की सब्जी, जो राजस्थानी शादियों में बनती है। एकदम हलवाई स्टाइल बनाएंगे और ये गट्टे एकदम सॉफ्ट कैसे बनाने हैं वो भी टिप आपको दूंगी। चलिए बनाना शुरू करते हैं। गट्टे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ढाई कप जितना बेसन लिया है, वज़न में करीब 400 ग्राम है। तो यहाँ या तो आप लें मोटा पिसा हुआ बेसन या फिर लें मध्यम पिसा हुआ बेसन। बारीक बेसन यहाँ बिल्कुल भी नहीं लेना है, उससे आपके गट्टे अच्छे नहीं बनेंगे। तो ये मैंने बेसन छान के ले लिया था पहले ही और उसमें डाल रही हूँ मैं कुछ मसाले। तो पहले लाल मिर्च पाउडर ले ली है, फिर हल्दी पाउडर डाल दिया है, धनिया पाउडर डाल दिया है। लाल मिर्च पाउडर का दुगना धनिया पाउडर डालते हैं हमेशा। और सौंफ डाली है, कसूरी मेथी डाली है, उसके साथ ही जाएगा इसमें जीरा और अजवाइन तो बेसन की किसी भी रेसिपी में बहुत ज़रूरी है। उसके साथ ही नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार और हींग इसमें डाल दी है एक छोटा चम्मच और सिर्फ एक चुटकी जितना बेकिंग सोडा या मीठा सोडा, खाने का सोडा जिसे बोलते हैं, वो डाला है। अच्छी तरह से पहले सूखे मसाले सारे बेसन में मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें जाएगा करीब एक चौथाई कप जितना तेल और उतना ही घर का ताज़ा दही। दही की जगह आप चाहें तो एक छोटा चम्मच अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हल्के गुनगुने पानी से इसका हमें आटा लगाना है। बहुत ही कम पानी लगेगा क्योंकि दही डाला है हमने इसमें और तेल भी भरपूर है, इसलिए बहुत कम पानी में ये इस तरह का आटा लगाना है। ज़्यादा सख्त भी नहीं, ज़्यादा गीला भी नहीं, ठीक सा आटा हो। और इसे थोड़ा सा तेल लगा के और फिर हम इसे रख देंगे। तो यहाँ दो बड़े चम्मच जितना पानी ही लगा है मुझे इस आटे को लगाने में। थोड़ी देर बाद इसके हमें बनाने हैं बेसन के रोल। तो जो जो मारवाड़ी हैं उनको तो देख के बचपन याद आ गया होगा कि माँ किस तरह बनाती थी। रोल सारे बना के एक कढ़ाई में मैंने गर्म पानी होने रख दिया था, उसमें ये बेसन के गट्टे का रोल मैं उबालने के लिए डाल रही हूँ। तो अभी तो आप देख रहे होंगे कि ये गट्टे कढ़ाई में नीचे बैठे हुए हैं, लेकिन ये जैसे उबलेंगे ना वैसे ही ये पानी में ऊपर तैरना शुरू हो जाते हैं। तो वो एक साइन होता है कि गट्टे उबल गए हैं। दूसरा ये कि ये जो गट्टे हैं इनके ऊपर ऐसे बबल्स बन जाते हैं, तब समझें कि आपके गट्टे अच्छी तरह से पक गए हैं, उबल गए हैं। चेक भी करके देख लेते हैं। एक गट्टा मैं निकाल के दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए एकदम बढ़िया से इस पे बबल्स आ गए हैं। चाकू से काट के देख रही हूँ तो एकदम सॉफ्ट गट्टे हमारे उबल के तैयार हैं। ये सारे गट्टे पानी में से निकाल के थोड़ी देर ठंडा करेंगे और ये पानी फेंकना नहीं है क्योंकि यही पानी आगे हमें ग्रेवी में काम में लेना है। हल्की सी वाफ निकलते इन गट्टों को हमें छोटे पीसेज में काट लेना है। हमने इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा और मोयन भरपूर डाला, इसकी वजह से गट्टे हमारे एकदम सॉफ्ट बने हैं। बचपन में किस किस ने अपनी माँ की डांट खाई है इस तरह उबले हुए गट्टे खाकर ख़त्म करने पर।
तो हमें इन गट्टों को थोड़ा सा तल के भी लेना है। तल के इसलिए लेना है कि हलवाई इसी तरह से बनाते हैं। दूसरा ये कि तल कर आप इन गट्टों को एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं। कभी भी gatte ki sabji बनानी हो तो दही की ग्रेवी बनाइए और उसमें गट्टे डालिए, सब्जी तैयार। ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ घर का ताज़ा 500 ग्राम जितना दही लिया है, उसमें तीन बड़े चम्मच काजू का पाउडर डाल रही हूँ। काजू मैंने मिक्सर में पल्स मोड पे पीस लिए थे, वही है। बहुत ही रिच फ्लेवर आता है काजू का। उसके साथ ही आधा कप जितना डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर डाल रही हूँ, इससे स्वाद भी अच्छा आता है, ग्रेवी भी थिक होती है। और इसमें डालना है लाल मिर्च पाउडर दो बड़े चम्मच। तो जितनी हमने लाल मिर्च इसमें डाली है उसका दुगना हमें डालना है धनिया पाउडर। मेरी माँ कहती है जितनी लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हो उसका दुगना धनिया पाउडर डालो, किसी भी सब्जी के लिए ये प्रपोर्शन एकदम परफेक्ट होता है। और अब इसमें डाल दिया है नमक। वो बर्तन छोटा पड़ रहा था इसलिए मैंने दूसरे बर्तन में निकाल दिया। और कसूरी मेथी दो बड़े चम्मच जितनी इसमें डाली है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें, टेस्ट भी कर सकते हैं एक बार और फिर डाल सकते हैं, क्योंकि गट्टों में भी नमक है तो इसमें उस हिसाब से नमक डालना है। एक कढ़ाई में मैंने लिया है एक कप जितना तेल, आप कम भी ले सकते हैं लेकिन ये शाही सब्जी है, शादियों वाली तर्रीदार बनती है। उसमें मैंने काजू और किशमिश थोड़े से डाले हैं, ये गार्निशिंग में भी लगेंगे, ग्रेवी में भी डालेंगे। अब तेल में डाल दिया है जीरा, राई और उसके अलावा मैंने डाले हैं तेज पत्ता और सूखी लाल मिर्च। हींग इसमें भी डाल दी है थोड़ी और कसूरी मेथी इस वक्त भी डाली है, तो इससे तेल में इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब जो दही का मिश्रण हमने तैयार किया था वो इसमें डाल दिया है। दही का मिश्रण डालते इसे लगातार चलाना है हमें, वरना दही में ऐसे कहते हैं कि दही फट जाता है अगर उसे ऐसे ही छोड़ दिया तो। जब एक बार इसमें उबाल आ जाए, अब मैंने इसमें हल्दी पाउडर भूल गई थी मैं डालना, तो वो मैंने डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से हमें चलाते हुए पकाना है। जब एक बार ये थोड़ा तेल छूटने लगे तब ढक्कन लगा के इसे और पकाना है। ढक्कन इसलिए लगाना क्योंकि इसके छींटे बहुत उड़ रहे हैं। अब दही बहुत अच्छे से पक गया है, तेल बहुत बढ़िया छूट गया, आप देख सकते हैं। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक और इंग्रेडिएंट सीक्रेट, वो है ताज़ी मलाई। तो यहाँ पे आप मावा भी डाल सकते हैं, मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। हलवाई इसमें मावा डालते हैं इसमें और इसका रिच फ्लेवर लाने के लिए। मलाई डालने के बाद एक ही डायरेक्शन में आपको चलाना है, वरना मलाई फट जाती है। अब क्या करना है, जो हमने गट्टों का पानी रखा था वो आपको जैसी कंसिस्टेंसी चाहिए ग्रेवी की उस हिसाब से डालें। तो यहाँ मैं थोड़ा सा लिक्विड कंसिस्टेंसी रख रही हूँ, उस हिसाब से डाल रही हूँ। और गट्टे क्योंकि ये पानी चूस लेते हैं, सोख लेते हैं, इसलिए पानी पहले थोड़ा सा ज़्यादा ही रखें। और जो उबाल इसमें आ गया है तो अब जो गट्टे तल के रखे थे उबाल के, वो इस ग्रेवी में डाल दिए हैं और बस तैयार ही है लगभग सब्जी ये। अब इस पर ढक्कन लगाकर सिर्फ पाँच से दस मिनट के लिए इसे हमें पकाना है।
तो राजस्थान में शादियों में मिलने वाली शाही बेसन के गट्टे की सब्जी हमने आज घर पर ही बनाई है। इसे आप रोटी के साथ, बाटी के साथ कैसे भी सर्व कर सकते हैं। बाटी के साथ अगर बना रहे हैं तो इसकी ग्रेवी आपको थोड़ी पतली रखनी पड़ेगी। और अब इसमें डाल दिया है काजू किशमिश जो हमने तल के रखे थे, वो इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। तो आज का ये रेसिपी वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और सबसे बड़ी बात, खाते रहिए। धन्यवाद।